क्या दोस्तों आपको पता है वर्ष 2023 में अंडर 20 फुटबॉल विश्व कप कहां आयोजित किया जाएगा? हाल ही में भारत में बयालीसवीं रामसर साइट के रूप में किसको जोड़ा गया है? हाल ही में बॉक्सिंग डे कब मनाया गया? ऐसे ही 15 बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 26 दिसंबर का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। यह वीडियो लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। पहला क्वेश्चन, वर्ष 2023 में अंडर 20 फुटबॉल विश्व कप कहां आयोजित किया जाएगा? वर्ष 2023 में अंडर 20 फुटबॉल विश्व कप प्रतियोगिता का आयोजन किया जाने वाला है इंडोनेशिया देश में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है इंडोनेशिया। अंडर 17 और अंडर 20 फुटबॉल विश्व कप प्रतियोगिताएं रद्द करने की घोषणा किसने की है? हाल ही में विश्व फुटबॉल की प्रशासनिक संस्था बोले तो फीफा ने यह घोषणा की है। और प्रतियोगिताएं क्यों रद्द कर दी गई है? कोरोना महामारी के कारण। और ये टूर्नामेंट वर्ष 2021 में आयोजित होने वाले थे। और अंडर 17 और अंडर 20 फुटबॉल विश्व कप टूर्नामेंट कब आयोजित कराए जाएंगे? अब इसका आयोजन कराया जाएगा वर्ष 2023 में। और अंडर 20 फुटबॉल विश्व कप का आयोजन कहां किया जाएगा? इंडोनेशिया में। बट अंडर 17 फुटबॉल विश्व कप का आयोजन किया जाने वाला है पेरू देश में। और जब बात करते हैं फीफा की, तो फीफा का पूरा नाम क्या होता है? Federation international the football association. और फीफा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? गियानी इन्फेंटिनो। फीफा की स्थापना कब हुई? 21 मई 1904। और फीफा का हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में स्थित है। और फीफा विश्व रैंकिंग की बात करें तो बेल्जियम को लगातार दूसरी बार फीफा द्वारा टीम ऑफ द ईयर चुना गया है। किस टीम को? बेल्जियम की टीम को। और दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में भारत की बयालीसवीं रामसर साइट के रूप में किसको जोड़ा गया है? भारत की बयालीसवीं रामसर साइट के रूप में जोड़ा गया है त्सोकर को। यानी कि लद्दाख में यह क्षेत्र स्थित है त्सोकर, और त्सोकर बयालीसवीं रामसर साइट के रूप में जोड़ा गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए त्सोकर। तो भारत ने हाल ही में त्सोकर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स को अपनी बयालीसवीं रामसर साइट के रूप में जोड़ा है और यह लद्दाख में दूसरी रामसर साइट है, इमेज में देख सकते हैं। और लद्दाख की पहली रामसर साइट का नाम क्या है? त्सो मोरीरी। क्या? त्सो मोरीरी और त्सोकर, यह दोनों लद्दाख की रामसर साइटें हैं।
और 2019 से पहले 26 रामसर क्षेत्र थे और 2019 में सुंदरबन वन डेल्टा जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है उनको शामिल कर लेने से इनकी संख्या 27 हो गई थी। यानी कि 2019 तक हमारे भारत देश में रामसर साइट की संख्या कितनी थी? 27 थी। और इस वर्ष 2020 में 15 और क्षेत्रों के इसमें शामिल हो जाने से भारत में रामसर क्षेत्र की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? 42 हो गई है। और हाल ही में शामिल किए गए चार रामसर साइट की बात करें तो उनचालीसवें रामसर साइट के रूप में बिहार के काबरतल को शामिल किया गया। चालीसवीं रामसर साइट के रूप में महाराष्ट्र का लोनार झील शामिल हुआ। इकतालीसवीं रामसर साइट के रूप में आगरा के पास सूर सरोवर को रामसर साइट के रूप में घोषित किया गया। और अब हमारी बयालीसवीं रामसर साइट बन गई है लद्दाख की यह त्सो कर झील। और भारत का पहला रामसर स्थल कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश का कोल्लेरू झील। तो यह फैक्ट भी हमें याद रखना चाहिए। और जब बात करते हैं लद्दाख की, तो आधिकारिक रूप से केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा लद्दाख को कब दिया गया? 31 अक्टूबर 2019 को। और लद्दाख में जिलों की संख्या कितनी है? दो, एक है लेह और दूसरा है कारगिल। और लद्दाख की कैपिटल का नाम है यह लेह जिला। और लद्दाख के वर्तमान लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? आर के माथुर, यानी कि राधा कृष्ण माथुर। तीसरा क्वेश्चन, प्रति वर्ष बॉक्सिंग डे कब मनाया जाता है? प्रति वर्ष बॉक्सिंग डे मनाया जाता है 26 दिसंबर को। लेकिन हाल ही में मेरे सामने जो कुछ नई इंफॉर्मेशन आई है उनमें इस तरह लिखा है कि 26 दिसंबर को या तो शनिवार है या रविवार, तो बॉक्सिंग डे मनाया जाएगा सोमवार को। तो यहां आप करेक्शन मुझे कराइएगा कि बॉक्सिंग डे कब मनाया जाता है। जो मेरे सामने इंफॉर्मेशन है वो मैं आपके सामने रखने का प्रयास करता हूं। बॉक्सिंग डे बैंक या सार्वजनिक अवकाश है जो 26 दिसंबर अथवा राष्ट्रीय या क्षेत्रीय कानूनों के अनुसार क्रिसमस के एक या दो कार्यकारी दिनों के बाद पड़ता है। और क्रिसमस के अगले दिन 26 दिसंबर को यूके और आयरलैंड के अलावा कई कॉमनवेल्थ देशों में सरकारी छुट्टी होती है। अगर 26 दिसंबर शनिवार या रविवार को होता है तो बॉक्सिंग डे सोमवार को मनाया जाता है। और आयरलैंड में बॉक्सिंग डे को सेंट स्टीफन दिवस या रेन दिवस के रूप में मनाया जाता है। और दक्षिण अफ्रीका में बॉक्सिंग डे को उन्नीस सौ चौरानवे में सद्भावना दिवस का नाम दिया गया था। सद्भावना दिवस का नाम दिया गया साउथ अफ्रीका में बॉक्सिंग डे को। और क्रिकेट जगत की बात करें तो हाल ही में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो टेस्ट सीरीज जारी है इसका नाम है बॉक्सिंग डे टेस्ट। तो क्रिकेट जगत में ऑस्ट्रेलिया हर साल इस दिन टेस्ट मैच की शुरुआत करते हैं और उसे बॉक्सिंग डे टेस्ट कहा जाता है। और ऑस्ट्रेलिया इस दिन मेलबर्न में ही टेस्ट मैच खेलता है।
चौथा क्वेश्चन, मदन मोहन मालवीय को किस नाम से जाना जाता है? इमेज में आप देख सकते हैं मदन मोहन मालवीय, जिसको मरणोत्तर भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया है, उनको महामना नाम से जाना जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है महामना। ऐसे हमारे मदन मोहन मालवीय। मदन मोहन मालवीय का जन्म 25 दिसंबर 1861 को हुआ और मदन मोहन मालवीय का मृत्यु 12 नवंबर 1946 को हुआ। और वे हमारे भारत देश के एक महान स्वतंत्रता सेनानी, राजनीतिज्ञ और शिक्षाविद ही नहीं बल्कि एक बड़े समाज सुधारक भी थे। और उन्होंने एक बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की जो आज भी मौजूद है। तो उन्होंने दलितों के मंदिरों में प्रवेश निषेध की बुराई के खिलाफ देश भर में आंदोलन चलाया था और उन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। तो यह बात भी आपको याद रखनी है। Examination में क्वेश्चन बन सकता है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? मदन मोहन मालवीय जी ने। 24 दिसंबर 2014 को भारत के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने पंडित मदन मोहन मालवीय को मरणोपरांत देश के सबसे बड़े नागरिक सम्मान भारत रत्न से भी नवाजा था मदन मोहन मालवीय जी को 2014 में। पांचवा क्वेश्चन, विकासशील और अल्प विकसित देशों में अवर्गीकृत प्लास्टिक अपशिष्ट को निर्यात करने पर प्रतिबंध किसने लगाया? हाल ही में यूरोपियन यूनियन ने विकासशील और अल्प विकसित देशों में अवर्गीकृत प्लास्टिक अपशिष्ट को निर्यात करने पर प्रतिबंध लगाया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है यूरोपियन संघ। यूरोपियन संघ ने 1 जनवरी 2021 से विकासशील और अल्प विकसित देशों में अवर्गीकृत प्लास्टिक अपशिष्ट को निर्यात करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। और इससे पूर्व चीन ने प्लास्टिक अपशिष्ट के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था और अब लगाया है यूरोपियन यूनियन ने। प्रत्येक वर्ष यूरोपीय देशों में 25 मिलियन टन प्लास्टिक कचरा उत्पन्न करते हैं, किंतु इसका एक तिहाई यानी कि तकरीबन 30% से भी कम पुनर्नवीनीकृत हो पाता है। और दुनिया भर के समुद्री तटों पर मौजूदा इस तरह के कचरे का 85% हिस्सा प्लास्टिक ही है। और जब बात करते हैं यूरोपीय संघ की, तो यूरोपीय संघ और ब्रिटेन के बीच हाल ही में एक व्यापार समझौता हुआ, जिसके कारण भी ये यूरोपीय संघ सुर्खियों में रहा। ब्रिटेन और यूरोपीय संघ के बीच भावी व्यापार नियमों पर महीनों की वार्ता के बाद ब्रेग्जिट बाद का व्यापार समझौता हो गया है और यह देश में रोजगार सुनिश्चित करेगा और ब्रिटेन को यूरोपीय बाजार में शुल्क और कोटा के बिना सामान बेचने में सक्षम बनाएगा। और बात करते हैं यूरोपियन यूनियन की, तो मुख्यतः यूरोप में स्थित 27 देशों का एक राजनीतिक एवं आर्थिक मंच है, जिनमें आपस में प्रशासकीय साझेदारी होती है, जो संघ के कई या सभी राष्ट्रों पर लागू होती है।
और यूरोपीय यूनियन का हेडक्वार्टर बेल्जियम के ब्रसेल्स में स्थित है। और इसका अभ्युदय कब हुआ? उन्नीस सौ सत्तावन में रोम की संधि के बाद यह यूरोपियन यूनियन का अभ्युदय हुआ। छठा क्वेश्चन, बारिश के पानी को संग्रहित करने के लिए किस नाम से एक जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई है? बारिश के पानी को संग्रहित करने के लिए हाल ही में कैच द रेन नामक एक जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई। कौन सा अभियान? Catch the rain. तो हाल ही में राष्ट्रीय जल मिशन, जल शक्ति मंत्रालय ने नेहरू युवा केंद्र संगठन, युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के सहयोग से कैच द रेन नामक जागरूकता अभियान की शुरुआत की है और इसके जरिए रेन के जो वाटर है उसको बचाया जा सकता है। कौन सा अभियान है? Catch the rain. तो कैच द रेन नामक जागरूकता अभियान की टैगलाइन क्या है? बारिश के पानी का संरक्षण जहां भी संभव हो, जैसे भी संभव हो, इसका टैगलाइन। और कैच द रेन नामक जागरूकता अभियान का उद्देश्य क्या है? सभी स्थितियों के आधार पर जलवायु परिस्थितियों के अनुकूल बारिश के पानी को संग्रहित करने के लिए वर्षा जल संचयन का निर्माण करना, कैच द रेन. सातवां क्वेश्चन, देश भर में फास्टैग कब से अनिवार्य होगा? देश भर में फास्टैग अनिवार्य कर दिया जाएगा हमारे साल के पहले दिन यानी कि जनवरी 2021 से समूचे भारत देश में फास्टैग अनिवार्य कर दिया जाएगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 1 जनवरी 2021। और हाल ही में परिवहन व राजमार्ग मंत्री कौन है? श्री नितिन गडकरी। नितिन गडकरी ने स्पष्ट किया है कि 1 जनवरी 2021 से फास्टैग देश भर में लागू हो जाएगा। और वर्तमान में राष्ट्रीय राजमार्ग में 80% टोल कलेक्शन यह फास्टैग के माध्यम से ही किया जा रहा है, यानी कि 20% बाकी है उनको इनमें जोड़ दिया जाएगा। और यह फास्टैग क्या है? फास्टैग इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रहण प्रणाली है। इसका संचालन राष्ट्रीय उच्च मार्ग प्राधिकरण यानी कि National Highway Authority of India द्वारा किया जा रहा है। और फास्टैग के द्वारा टोल प्लाजा में रुके बिना ही व्यक्ति के खाते से टोल चार्ज अपने आप कट जाएगा और टोल कर अदा करने के लिए गाड़ी को रोकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और फास्टैग एक प्रीपेड अकाउंट से जुड़े हुए होते हैं। इसके द्वारा टोल प्लाजा से गुजरते ही एक व्यक्ति के खाते से टोल अपने आप ही कट जाएगा। और फास्टैग के लिए रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जा रहा है। आठवां क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहां बनाया जाएगा? भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया जाएगा ओडिशा के राउरकेला में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है राउरकेला।
और इसकी घोषणा की है ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी ने। हाल ही में ओडिशा के मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक जी ने घोषणा की है कि ओडिशा के राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया जाएगा और इस स्टेडियम में 20,000 लोगों के बैठने की क्षमता होगी। कितने? 20,000। और इस स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया जाएगा? Biju Patnaik university of technology के कैंपस में। और इसका निर्माण 15 एकड़ की भूमि पर किया जाएगा। इस स्टेडियम में 2023 के पुरुष हॉकी विश्व कप के मैच का आयोजन भी किया जाएगा, यानी कि 2023 में यह बनकर तैयार हो जाएगा, क्योंकि 2023 में ओडिशा इसकी मेजबानी करने जा रहा है। तो 2023 में पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी भारत द्वारा की जाएगी और भारत में ओडिशा के दो जो हॉकी के मैदान है वहां पर यह मैच खेले जाएंगे, एक भुवनेश्वर में और दूसरा राउरकेला में। 2023 में पुरुष विश्व कप का आयोजन 13 से उन्नीस, 29 जनवरी के दौरान किया जाएगा। कब? 13 से 29 जनवरी के दौरान। कहां पर? ओडिशा में। और अंतरराष्ट्रीय हॉकी संघ की बात करें तो यह अंतरराष्ट्रीय हॉकी संघ की एक गवर्निंग बॉडी है। वर्तमान में 137 देश इसके सदस्य है। और अंतरराष्ट्रीय हॉकी संघ का गठन कब किया गया? 7 जनवरी 1924 में। और इसका एफआईएच का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? स्विट्जरलैंड के ल्यूसेन में। और एफआईएच के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? भारत के नरेंद्र बत्रा। नरेंद्र बत्रा इमेज में आप देख सकते हैं। नवा क्वेश्चन, एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने? एसोचैम के नए अध्यक्ष बन गए हैं विनीत अग्रवाल। और विनीत अग्रवाल ने स्थान लिया है निरंजन हीरानंदानी का। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है विनीत अग्रवाल एसोचैम के नए अध्यक्ष। तो विनीत अग्रवाल ने किसकी जगह ली? निरंजन हीरानंदानी की। तो निरंजन हीरानंदानी कौन है? ग्रुप ऑफ कंपनीज के सह संस्थापक और मैनेजिंग डायरेक्टर है। और विनीत अग्रवाल की बात करें तो विनीत अग्रवाल लॉजिस्टिक्स प्रमुख transport corporation of India limited के मैनेजिंग डायरेक्टर है। और इसके अतिरिक्त रे न्यू पावर के अध्यक्ष और मैनेजिंग डायरेक्टर सुमन सिन्हा को एसोचैम के नए वरिष्ठ उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है। और एसोचैम की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। एसोचैम की स्थापना 1920 में हुई थी। दसवां क्वेश्चन, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय किसके साथ मिलकर विद्युत लाइनों पर फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर स्थापित करेगा? फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर स्थापित करेगा हमारा यह मंत्रालय डब्ल्यूसीएस के साथ मिलकर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है डब्ल्यूसीएस।
S और इसका पूरा नाम है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी। तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने wild life conservation society Bharat के साथ मिलकर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की घनी आबादी वाले स्थानों पर एक अनूठी पहल के माध्यम से उन क्षेत्रों में ओवरहेड बिजली लाइनों पर फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर नामक युक्ति का प्रयोग किया जाएगा। और यह तकनीक है क्या? फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर विद्युत लाइनों पर स्थापित एक तरह के क्लैप है और वे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जैसी पक्षी प्रजातियों के लिए परावर्तक के रूप में काम करता है और पक्षी उन्हें लगभग 50 मीटर की दूरी से पहचान सकते हैं और बिजली की लाइनों से टकराव से बचने के लिए अपनी उड़ान का मार्ग भी बदल सकते हैं। और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी क्या है? Wild life conservation society New York स्थित एक गैर सरकारी संगठन है जिसका उद्देश्य दुनिया के सबसे बड़े जंगली स्थानों को 14 प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में संरक्षित करना है। वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी का यह उद्देश्य। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सुगत कुमारी का निधन हो गया, वे कौन थी? इमेज में देख सकते हैं सुगत कुमारी वो एक प्रसिद्ध कवि थी जिसका हाल ही में निधन हो गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है प्रसिद्ध कवि थी। प्रसिद्ध कवि और कार्यकर्ता सुगत कुमारी का कोविड 19 से संक्रमित होने के बाद अब निधन हो गया है। वो 1970 के दशक में आकार लेते सेव साइलेंट वैली मूवमेंट की सबसे सक्रिय प्रचारकों में से एक थी। यह नाम मत भूलिएगा, सुगत कुमारी। और सुगत कुमारी ने कविता मरातीनु स्तुति, यानी कि इसका मीनिंग होता है एक पेड़ के लिए भजन, वो लिखी थी। और सुगत कुमारी को साल 2006 में भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार यानी कि पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था सुगत कुमारी को। बारहवां क्वेश्चन, किसानों के लिए फ्रूट्स पोर्टल का अनावरण किसने किया? फ्रूट्स नामक पोर्टल का अनावरण किया है कर्नाटक राज्य की सरकार ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कर्नाटक सरकार। और फ्रूट्स का पूरा नाम क्या होता है? Farmers registration and unified beneficiary information system. और कर्नाटक सरकार ने एक ही मंच पर कृषि संबंधित जानकारी और कृषि ऋण विवरणों इकट्ठा करने के लिए ई गवर्नेंस पोर्टल, किसान पंजीकरण और एकीकृत लाभार्थी सूचना प्रणाली यानी कि फ्रूट्स का अनावरण किया है। और एक क्वेश्चन और बन सकता है कि फ्रूट्स का पूर्ण स्वरूप क्या होता है, तो मैंने बताया farmers registration and unified beneficiary information system. और केनरा बैंक ने पायलट आधार पर फ्रूट्स चलाने की सहमति भी जताई है। किस बैंक ने? केनरा बैंक ने।
और जब कर्नाटक सरकार ने यह पोर्टल लॉन्च किया है तो कर्नाटक राज्य का गठन कब हुआ? 1 नवंबर 1956 को। कर्नाटक की कैपिटल का नाम है बेंगलुरु। कर्नाटक के राज्यपाल है वजुभाई वाला और कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर है बी एस येदियुरप्पा। और कर्नाटक का राज्य पुष्प क्या है? कमल। कर्नाटक का राजकीय पशु है हाथी। कर्नाटक का राजकीय वृक्ष है चंदन और कर्नाटक का राजकीय पक्षी है नीलकंठ। और यहाँ आप मैप में देखिए, यहाँ पर दक्षिण में स्थित है कर्नाटक और कर्नाटक के आसपास गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, यहाँ पर तमिलनाडु और केरल से सटा हुआ है। तेरहवां क्वेश्चन, साल 2020 के यूनेस्को एशिया पैसिफिक अवार्ड में अवार्ड ऑफ मेरिट से किसको नवाजा गया? अवार्ड ऑफ मेरिट से नवाजा गया है अमर सिंह कॉलेज को। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अमर सिंह कॉलेज और वो कहां पर स्थित है? श्रीनगर में। तो श्रीनगर के अमर सिंह कॉलेज को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए साल 2020 के UNESCO, UNESCO Asia Pacific award में अवार्ड ऑफ मेरिट से नवाजा गया। और कॉलेज की इमारत 80 साल पुरानी है और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर में इंटेक यानी कि Indian National Trust for Art and Culture Heritage ने अमर सिंह कॉलेज में संरक्षण कार्य किया था और हाल ही में यूनेस्को द्वारा यह अवार्ड से नवाजा गया है। चौदह क्वेश्चन, संसद में वाजपेयी नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? कल ही हमने हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी को उनके जन्म दिवस के अवसर पर याद किया और कल के वीडियो में मैंने अटल बिहारी वाजपेयी से जुड़े महत्वपूर्ण फैक्ट क्वेश्चन में बताए थे। और हाल ही में यह संसद में वाजपेयी नामक पुस्तक का विमोचन हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने किया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदी। तो इस साल 25 दिसंबर यानी कि कल ही भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी की छियानवेवीं जयंती मनाई गई और यह दिवस सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। कौन सा? तो गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है अटल बिहारी वाजपेयी जी की जन्म जयंती को। और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी नई दिल्ली में उन्हें पुष्पांजलि अर्पित की और एक नए पुस्तक का विमोचन किया। पुस्तक का नाम क्या है? Atal Bihari Vajpayee in Parliament a commemorative volume नामक इस पुस्तक का प्रकाशन लोकसभा सचिवालय ने किया है। प्रकाशन किसने किया है? लोकसभा सचिवालय ने इस पुस्तक का प्रकाशन किया है। पंद्रहवां क्वेश्चन, स्वच्छता अभियान नामक मोबाइल एप्लीकेशन का शुभारंभ किसने किया? स्वच्छता अभियान नामक मोबाइल एप्लीकेशन का शुभारंभ हाल ही में किया है थावरचंद गहलोत ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी थावरचंद गहलोत। और हमारे थावरचंद गहलोत किस मंत्रालय के मंत्री है? हमारे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री है थावरचंद गहलोत और उन्होंने कल मोबाइल एप्लीकेशन स्वच्छता अभियान का शुभारंभ किया।
खराब शौचालयों और सर पर मैला ढोने वालों की पहचान तथा इस संबंध में आंकड़ों के जियो टैग के लिए स्वच्छता मोबाइल ऐप बनाया गया है और इसकी मदद से स्वच्छता शौचालय बनाए जा सकेंगे और हाथ से मैला साफ करने वाले सभी लोगों को इस बुराई से छुटकारा दिलाकर उन्हें पूरा सम्मान दिया जाएगा। और इसीलिए हाल ही में यह मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती मनाने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया। आने वाले वर्ष में सुभाष बाबू की 125वीं जयंती मनाने के लिए अमित शाह की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था हमारे गृह मंत्री अमित शाह। और क्वेश्चन का सही आंसर दिया है विश्व मेवाड़ा, हिरल ठाकुर, पर्वत डामोर, जोशी, सोलंकी मनोज, परमार शैलेश जे, मुकेश कुकड़िया, मुकेश राठवा। इन सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। और खुशबू नामक हमारे सब्सक्राइबर फ्रेंड का नाम है खुशबू जोशी। और सवजी ठाकुर, तुषार ओझा, आर बी एंटरप्राइजेज, प्रेमा राम, प्रवीण आमलियार, हिरेन आसोडिया, नितिन मकवाना, तावियाड नीता, इन सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर, महानुभावों के नाम और जन्म दिवस के संदर्भ में कौन सा युग्म गलत है। कल इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया था कि महानुभावों के नाम और जन्म दिवस के संदर्भ में कौन सा युग्म गलत है। सही ऑप्शन चुनिए और आंसर दीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में, और आंसर एक बार आप लिख देंगे फिर आप उसे कभी नहीं भूलेंगे। वीडियो वाकई में अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो लाइक कीजिए और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर कीजिए। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.